अब हम शुरू करते हैं आपकी वॉक्षीट नमबर 12 यह आपकी सस्टी की वॉक्षीट है क्लास 7 की तो आप लोग इसे ले लेंगी चलिए इसे पहले अच्छे से लेबल कर लीजिए डेट डाल लीजिए अपना नाम अपने टीचर का नाम सब कुछ आप लोग जल्दी अब यह उसी चैप्टर को आगे कॉंटिन्यू कर रहे है डिली के सुल्तान वाले चैप्टर को ठीक है चलिए अब यहां क्या लेका है पंद्रवी वा सोल्वी शैताब्दी में दिल्ली के सुल्तान अब यह 15 और 16 शैताब्दी की बात हो रही है तो सबसे पहले कौन है यहा कि शाशनकाल में विक्सित राज्ये छोटे अविशक्ते परंतु वे शक्ति शाली थे शेर शासूरी की दोरा इस्थापित की गई प्रशाशन व्वस्ता भविश्ये के राजाओं के लिए एक मिसाल बन गई थी उसके बाद के लिख है बंगाल जोनपूर मालवा गुजरा राजस्थान दक्षिन भारत के अनेक राज्ये एवं अफगान शाशन दिल्ली सल्तनत के अंतिम वर्शों में अस्तित्व में आई यानि कि अब ये बोल रहे हैं कि जो बंगाल जोनपूर मालवा गुजरा ती जो और इस तरह के राज्ये थे यहां पे अफगान शाशन जो प्रशासन की बीच तुलना यानि कि उनके बाद जो है इन दोनों के क्या तुलना रही है यानि इन दोनों में से किसने क्या किया कैसा स्थाशन वे वबस्ता चला है इसको देखते हैं उसने आकरमन के से बचने के लिए अपनी एक विशाल इस्थाई सेना खड़ी की ठीक है इन्होंने क्या करा है इन्होंने टेक्स आफिसिंस पर हमला करने के लिए एक बड़ी सेना बनाई इन्होंने अपने आपको बचाया और इन्होंने लड़ने की तैयारी की ठीके इसके बाद क्या लेका है उसने अपने सैनिकों के लिए सारी नामक एक नई गैरिसन शहर का निर तो देखे हैं डोनों में फर्क अलाउद्दिन खिल जी और मुहम्मद लखन आपको फर्क दिख रहा होगा ठीक है इनों ने ने चीजों बसाया इनोंने पुरानों को खाली करा कि उस वको नया बनाया ठीक है सैनिको का पेड़ भरने की समस्या का समाधान किया यह गंगा और यमना के बीच की भूमी से करके रूप में 31 उपज के मध्यम से किया गया यानि अब यह क्या करते थे जमना और गंगा के यह जमना या यह एक ही चीज़े इसके बीच में जो जमीन थी बहुत उपजाओ थी य इनों ने किया करा गंगा वो जमना के बीच में 67 करका उपजूग सेना को खिलाने के लिए किया गैएलेकिन सुलतान ने बड़ी संकिया में सластमाविषक्टा और फूरा कने उन्होंने अपने सैनिकों का वेतन एकत्रा के बजाए नगत में दिया, यानि उन्होंने उसको जमा पूंजी उसमें देने की बजाए से की टैक्स या यह जो चीजे होती है यह लिए पैसों में है ना, तो इन्होंने उनको भी पैसों में दिया, ऐसा नहीं है कि उन्होंने भुक्तान किया लेकिन कीमतों को नियंतिरत नहीं किया ठीकिया यह एन्हों नगत का भुक्तान तो कीमत नहीं किया एनके प्रशासन उप्याक असफल रही जहसे जो जो चीज़े उपाय को तना सब सब्सक्राइब है कश्मीर पर उसका आक्रौमन पूरी तरह से विपल राम जियानी कि कश्मीर पर इन्होंने आक्रमन किया होगा कि सेना करने के लिए इसके बाद इन्होंने जो रखाता कि हम बनलब जीतेंगे और जब लेगर तो इन्होंने उस सेनाओं को भंग कर दिया हैंने सबको बर्खास कर दिया सबको नौकरी से निकाल दिया गया और का आप मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है अब यह बच्चा देखिए आपकी तरह एक बच्चा बना हुआ है प्यारा प्यारा सा क्या लिखता है कल्ब सुल्तान के पाथ को उसकी कर देखिए तरह सोटमाद एक कर दाएक करमारी में भज़ा करतेば करते हैं जिसकी करमाद के करते हैं पहले हैं यह झाई सुझ वार्थ दिन खिलजी और मुहम्मद तगलग के जो शाशन प्रवस्ता थी उसमें अंतर इसपश्ट कीजिए तो दीखे इसमें अंतर आप यहीं से सीधा सीधा इसपश्ट कर लेंगे और कहीं से कुछ करने की जरूरत नहीं है यह और यह पूरा पॉइंट आप यहां से यहां तक तुलना जो हम करते हैं यहीं हमारा अंतर भी कहलाता है क्योंकि भाई डिफरेंस भी वहीं है जो कंप्यार हो रहा है अब आपको यह नेक्स टूशन दिया गया है नीचे दी गई साड़नी में वंश की अनुसार उसके शाशन के नाम लिखिए अब तो मॉम्मद जो तुगल क्या सुद्दिन बिन दुगलग दोण है लिखेंगे लिए अगला कुशन पर देखते हैं दूसरे वाला इसकांसा यहां से लिखेंगे के बाहूल लोधी ठीक है और इसके लिए इब्राहिम लोधी तो आप तीनों को यहां पर नाम लिख लेंगी चलिए तो आजकी झाल झाल